नमस्कार, आप देख रहे हैं यूपी ताजा न्यूज। मैं हूं sanjay singh mahan। आज हम बात करेंगे देश के सबसे बड़े और महत्वपूर्ण चुनावी सुधार वन नेशन वन इलेक्शन के बारे में। देश की केंद्रीय कैबिनेट ने इस प्रस्ताव को मंजूरी दे दी है और जल्द ही इसे नवंबर दिसंबर के संसद सत्र में पेश किया जाएगा। तो आइए जानते हैं इस ऐतिहासिक बदलाव के बारे में विस्तार से। वन नेशन वन इलेक्शन यानी पूरे देश में लोकसभा और विधानसभाओं के चुनाव एक साथ कराए जाएंगे। इस प्रस्ताव को लागू करने के लिए केंद्रीय कैबिनेट ने हरी झंडी दे दी है। गृह मंत्री अमित शाह ने पहले ही साफ कर दिया था कि सरकार इस कार्यकाल में इस सुधार को लागू करने के लिए प्रतिबद्ध है। केंद्रीय मंत्री अश्विनी वैष्णव के अनुसार पहले चरण में लोकसभा और विधानसभा के चुनाव एक साथ होंगे और 100 दिन के भीतर नगरीय निकाय के चुनाव भी इसी योजना में शामिल होंगे। यह कदम देश में बार-बार होने वाले चुनाव से बचाने और संसाधनों की बचत के उद्देश्य से उठाया जा रहा है। वन नेशन वन इलेक्शन के विचार के लिए पूर्व राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद की अध्यक्षता में एक पैनल बनाया गया था। इस पैनल ने मार्च 2024 में अपनी 18,626 पन्नों की रिपोर्ट राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू को सौंपी, जिसमें कई संवैधानिक और तकनीकी बदलाव के सुझाव दिए गए। कोविंद पैनल ने ये सिफारिश की कि 2029 में एक साथ लोकसभा और विधानसभा के चुनाव कराए जाएं। इसके लिए सभी विधानसभाओं के कार्यकाल को 2029 तक बढ़ाने का सुझाव दिया गया। इसके अलावा सिंगल वोटर लिस्ट और सिंगल वोटर आईडी कार्ड की व्यवस्था पर भी जोर दिया गया। हालांकि इस प्रस्ताव का विपक्षी दलों ने विरोध किया है। कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे का कहना है कि बार-बार चुनाव लोकतंत्र की जीवंतता का हिस्सा है। वहीं एआईएमआईएम के सांसद असदुद्दीन ओवैसी और केरल के मुख्यमंत्री पी विजयन ने भी इसे संसदीय लोकतंत्र की विविधता के खिलाफ बताया है। दूसरी ओर भाजपा और उसके सहयोगी दल इसे क्रांतिकारी कदम मानते हैं। गृह मंत्री अमित शाह का कहना है कि इससे चुनावी खर्च में कमी आएगी और देश के संसाधनों का बेहतर उपयोग हो सकेगा। वन नेशन वन इलेक्शन के पक्ष और विपक्ष में कई तर्क हैं, जहां एक तरफ प्रशासनिक व्यवस्था सरल होगी और सरकारी कामकाज में बाधाएं कम होंगी, वहीं दूसरी ओर इससे राज्य की स्वायत्तता और क्षेत्रीय राजनीति पर असर पड़ने की भी आशंका जताई जा रही है। तो ये था वन नेशन वन इलेक्शन पर हमारा खास विश्लेषण। क्या यह चुनावी सुधार देश की राजनीति को बदलने में सफल होगा या फिर इसका विरोध ही इसकी राह में रोड़ा बनेगा, यह देखना दिलचस्प होगा। आपके क्या विचार हैं इस मुद्दे पर, अपनी राय कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। फिलहाल के लिए बस इतना ही। देखते रहिए यूपी ताजा न्यूज, जहां हर खबर होती है आपके लिए खास। धन्यवाद।